सु हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल यह के ट्रेडिंग जोन में आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं इंपोर्टेंट चार्ट पैटर्न के बारे में अगर आप बेगिनर हैं एंड ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो आपको बहुत जरूरी है कि आपक आएंगे कि किसी सेयर को या किसी स्टॉक को कब बाई करना है कब सेयर करना है यह सारी चीजी आप नहीं समझ पाओगे जब तक आपको चार्ट पैटर नहीं पता होगा तो इसलिए यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है अगर आप ट्रेडिंग सीख रहे है इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने सारी के बारे में बताया था कमा के चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इस वीडियो में हम बात करेंगे चार पैटन के बारे में जो की है डबल टॉप पैटन एंड डबल बाटम पैटन एंड थर्ड है हेड एंड सोल्डर पैटन एंड लास्ट हमारा है रिवर्स हेड एंड सोल्डर पैटन तो यानि इस वीडियो में हम चार पैटन नहीं किया है तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए क्यों खाज अगर आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो ट्रेडिंग का जो सबसे पहला बाड होता है के आपको candle के बारे में पताढ़ा होना चाहिए candles को लेकर कितने pattern बन सकते हैं उसके बारे में आपको basic knowledge होना चाहिए जो कि मैंने वीडियो बना के आपको बता दिया है और अगला यह वीडियो जो हमारा है यह pattern को लेकर है सारी candles को मिला कर जो pattern बनते हैं उसके बारे में आप पर हम बात करेंगे तो यह भी आपके लिए काफी important है इसके बाद अगला जो guideline होगी ट्रेडिंग को लेकर उसके बार में भी हम बताएंगे जो ट्रेडिंग में जितने भी important चीजी है जो आपको सीखना चाहिए सारे चीजी आपको इस channel पर मिलने वाली है तो चलिए बात करते हैं हमारे पहले pattern के बारे में जैसे गाज यहां पर देख सकते हैं आपको नाम से पता चल जाएगा double top pattern यानि यहां पर आपको double top pattern आपको इस तरीके से देखेने को मिलेगा अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको M की तरह यहां पर दिख रहा होगा यहां से इस तरह केसे गया यहां पर नीचे है, इसके बाद उफर फिर से नीचे आ यहां पर चलाए, तो यह इसे M-CS भी आप कह सकते हैं या ड double top pattern भी इसे आप कर सकते हैं या पर देख सकते हैं दूस्तो आपको दो लाइन का देखने को मिलोगों पहला यह हमारा रेजिस्टन्स और नीचे वाला है मस फॉर्ट यानि इस जो price सैसेशन नहीं नहीं आने दे रहा है मतलब इसे यहां पर सफोर्ड कर रहा है और यह वाला रेजिस्टेंस का काम कर रहा है क्योंकि यह ऊपर नहीं जाने दे रहा है क्योंकि मार्केट यहां से जा रहा था जाता जाते यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर रिजेक्शन मिले यहां यहां प पर आपको फिर से रेजिस्टेंस का काम की एंड यहां पर नीचे आया नीचे आने के बार इस बार यहां पर सफोर्ट नहीं लिए इस सपोर्ट को यहां पर इनने इसने ब्रेक कर दिये इस बार इसने सपोर्ट को यहां पर देख सकते हैं सपोर्ट नहीं लिए सपोर्ट कि यहां पर इन्होंने ब्रेक कर दिए ब्रेक करने के बाद यहां पर नीचे आ गया तो अगर इस तरह के से आपको पैटरन यहां पर यहां की तरह या डबल टॉफ यहां पर देखेंगे एक करता है यहां पर देखेंगे मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा था ऊपर गया एंड यहां पर थोड़ा सा इस पैटन में बना एंड यहां पर नीचे आया यानि अगर आपको इस तरीके से पैटन बनता हुए दिखे तो आपको समझ लेना है कि वहां पर अब जो ट्रेंड है व तो आपको समझ लेना है कि अब मार्केट नीचे जाने वाला है यहां पर कंडिशन देखना है कि आपको नीचे की तरफ से ही मार्केट ऊपर जा रहा हो बुल इसमें काम करते हैं नीचे की तरफ से मार्केट ऊपर जा रहा हो यहां पर रेजिस्टेंस ले नीचे आए यहां पर entry ले सकते हैं या थोड़ा सा pullback चिक करने के लिए fake breakout है या नहीं तो आप यहां पर थोड़ा सा इस तरीके से जब pullback ले तो यहां पर भी आप entry ले सकते हैं इसके नीचे का आप यहां कहीं के target ले सकते हैं उमिद करता हम आपको double top pattern यहां पर समझ में आ चुका होगा अब चलिए हम बात करते हैं double bottom chart pattern के बारे में गाज यहां पर देख सकते हैं हमारा double bottom chart pattern आपको देखने को मिला होगा यहां पर भी आपको यहां पर एक line देखने को मिलेगी जिसे आप यहां पर resistance कह सकत करते हैं और नीचे आपको इस तरीके से एक लाइन मिलेगी आप इसे support कंसीडर करा जकते हैं इसमें क्या है कि Market ऊपर की तरफ से यानि Market बीरिस होगा Market ऊपर की तरफ से इस तरीके से नीचे आ रहा होगा यहां पर support लेगा support लेने बाद market ऊपर जाएगा यहाँ पर resistance लेगा इस line के आसपास resistance लेने के बाद दूबारा से market नीची आएगा और इसके बाद market काफी ऊपर चला जाएगा यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी trend reverse ही वह रहा है market ऊपर की तरफ से यहाँ पर हुआ है नीचे आ रहा है बीरिस है यहां पर सपोर्ट लेने के बाद मार्केट यहां पर देख सकते हैं बुलीस हो गया यानि यह जो पैटर्ण है यह भी ट्रेंड को रिवर्स करने माला है यहां रगर आप देखेंगे इसे आप डबलू पैटर्ण भी कह सकते हैं उपर वाला जो था यहां पर यहां पर यहां पैटन था यह वाला आप डबलू पैटन कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि यह डबलू की तरह आपको यहां पर देखने को मिलना है तो इससे आप डबलू पैटन ले सकते हैं यहां पर अपिसी यहां पर लगे सकते हैं इश्ल आपका हे एचल हो जाएगा अगले अब चली है बात करते है है अगले पेटर्ण बरे में तो हमारा अगला pattern यहां पर दोस्तों देख सकते हैं, यह है head and shoulders pattern, अगर यहां पर आप देखेंगे, तो आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा, market नीचे की तरफ से उपर की तरफ जा रहा हो, और उपर जाने के बाद यहां पर एक resistance ले, यहां पर इस तरीके से, resistance लेने के बाद market उपर जाये, and HPR जाने के बाद, यहां पर इस तरीके से नीचे आए, and वही जो support था, उसी को support लेने के बाद दुबारा से महाँ पर जाके, यहां पर नीचे आए, तो अगर आप यहां पर देखेंगे, यह market नीचे की तरफ से उपर जा रहा था यहां पर आया इस तरीके से थोड़ा से consolidate किया है और यहां पर देख सकते हैं market down trend में आपको देखने को मिला है तो यह डंसोल्डर काफी important pattern है यह भी बार-बार chart pattern में आपको देखने को मिलता है और काफी लोग इससे profit बनाते हैं क्योंकि यह pattern काफी अच्छा खासा आपको target दे सकते हैं काफी बड़ा target देता है और इसमें आपको कैसे target लेना है कैसे आप SL को लगा सकते हैं उसके बारे में चलिए बात करते हैं तो यहां पर देखेंगे कि market ऊपर की तरफ गया यहां पर resistance लिया मार्केट नीचे आया support लिया support लेने के बाद यहां पर ऊपर गया इसका जो head बना and head के बाद यहां पर नीचे आया फिर यहां पर इसका एक soldier बना इसके बाद आप देखें कि market यहां से यहां तक breakout कर दिया नीचे की तरफ यहां पर आपको breakout देखने को मिला तो यहां पर आप in यानि support से लेकर इसके support से लेकर इसके head तक जितना size हो उतना बड़ाया आप यहां पर target ले सकते हैं तो उम्हेद करता हम आपको head and shoulder pattern भी समझ में आ चुका होगा अब चली हम बात करते हैं अगले pattern के बारे में जो की है reverse head and shoulder pattern उसी का opposite है यहां पर आगर आप देखेंगे market अब उपर की तरफ से downtrend में आ रहा होगा और यहां पर downtrend में एक यहां पर support लेगा जो इस तरीके से यहां पर support लेने के बाद market उपर की तरफ जाएगा उपर जाने के बाद यहां पर resistance लेगा और इसके बाद फिर से यहां पर नीचे आएगा थोड़ा से इसका head बनेगा और फिर से market नीचे आएगा यहां पर resistance लेने के बाद दुबारा से उपर आएगा यहां पर support लेने के बाद यहां नीचे आप देखेंगे काफी तेजी से यहां पर ऊपर की तरफ आपको breakout देख करते हैं तो अगर आप यहान पर देखेंगे है इसका हेड है रिड के बाद यहां पर नीचे जैसे ही यहां पर Breakout हुआ यह वालिए Candle तो यहां पर आप Entry ले सकते हैं यहां पर entry लेना है और यहां पर आपको ऐसर लगा लेना है इसी Candle का लोग जैसे लो ब्रेक हो आप यहां पर आप अपना ऐसल दे सकते हैं यहांप देख सकते हैं थोड़ा से हैं यहांपे चिक्किंग क culturally मार्केट आपको तेजी से डाउन करेंड में गया तरफिट कितना लेना आपको कर यहां से लेकर कर किसके रिस्टandır तक जितना इसका gap हो उतना बड़ा यहां पर आप target ले सकते हैं तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ यह pattern आपको समझ में आया हो गए चार्ड pattern काफी important है थोड़ा साम जल्ली जल्ली से और मैं आपको बता देता हूँ पहला pattern है double top pattern जो कि आपको यम की तरह देखने को मिलेगा और हमारा दूसरा pattern है double bottom pattern जो कि आपको double की तरह देखने को मिलेगा और तीसरा हमारा pattern है यहाँ पर head and shoulder यानि कंदे की तरह आपको head and shoulder यहाँ पर सिर आप देख सकते हैं एंड यह दोनों कंदे हैं तो इस तरीके से भी आपको देखने को मिलेगा उसी का अपोजिट यहां पे reverse head and solar आपको देखने को मिलेगा जिसमें सिर नीचे होगा और यहां पे कंदा वे उस तरीके से उल्टे की तरफ होगा market उपर की तरफ से नीचे आ रहा होगा यहां पिस तरकी से बनेगा और मार्केट उपर की तरह जा सकता है तो यही है आज की वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में अगले पैटर्न के बारे में बात करेंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में